हमारे देश की लाइफलाइन कही जाने वाली railway पिछले दिनों क्यों आ गई विवादों में? जी हां, हम आपको बता दें कि खबरों के हवाले से यह कहा जा रहा था कि railway अब पांच साल से नीचे के बच्चों का travelling फेयर चार्ज करेगा। इस पे railway ने अपना Clarification देते हुए अपने 2020 6 मार्च के सर्कुलर को फॉलो करते हुए यह कहा है कि इस तरीके का कोई भी फेयर चार्ज नहीं होगा पांच साल से नीचे के बच्चों पे। और साथ ही इस पर railway ने अपना आगे का Clarification देते हुए यह भी कहा है कि अगर किसी पांच साल से नीचे के बच्चे को सीट उपलब्ध कराई जाएगी, उसके एवज में उससे एडल्ट फेयर चार्ज किया जाएगा। ऐसे में जहां यह भी कहा जाता है कि railway अपने पैसेंजर से अपनी कॉस्ट से कम चार्ज करता है, तो ऐसे में क्या पांच साल से नीचे के बच्चों से सीट उपलब्ध कराने के चलते फेयर चार्ज करना सही है या नहीं? इस पे क्या है आपकी राय, हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। ये थी गौरव नरूला की report the true hunt channel के लिए।